मैं हूँ गोलो मोलू, पान की एक छोट इसी बून्द, आप मुझे हर जगा पाते हैं, नलो में, तालाबो में, खड़ो में, जीलो में, नदियो में, सागर में, और हाँ, आसमान चे टपकते हुए भी, पर मुझे अपने बारे में, ज्यादा कुछ पता नहीं है, खोजना चाता हूँ, क्या आप मेरी मदद करेंगे, तो चले, चलते हैं जूमी के पास, ये पानी के गुण क्या होते हैं, चलो डॉक्र चाचा से पूछते हैं, डॉक्र चाचा, राम राम, राम, राम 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 बेटे, डॉक्र चाचा, मैं पानी के बारे में कुछ पढ़ रही थी, लेकिन उसमें एक बात समझ नहीं आई, ये गुण क्या होता है, गुण, अच्छा तुम मुझे ये बताओ, कि तुम मुझे कैसे पहचानती हो, आप डॉक्टर है, मरीजों का इलाज करते हैं, और हाँ सफीद कोड भी पहनते हैं, और हाँ इंजेक्शन भी लगाते हैं, बही मुझे तो बड़ा डर लगता है इंजेक्शन से, और हाँ कडवी कडवी दवाईया भी खानी पड़ती हैं, तो यह मेरी पहचान होई, ठीक, इसी तरह पाणी का भी अपना गुण होता है, अच्छा, पाणी की खास बातें, यानि पाणी की जो पहचान है, वही पाणी के गुण है, ठीक ठीक आ, पानी के गुण का तो मैं अपने आपदा कर लोंगी, प्रप्रोपज प्रप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रो हम देखा अपनी पानी का अपना कोई अकाल नहीं होता उसे जिस बर्तन मिलालो वो उसी का अकाल ले लेता है पानी का तो अपना कोई अकार होता है नहीं है जिसमें भर्तन उसी का अकार ले लेता है अरे वाँ ये रांग तो पानी में गोल गया यानि कि पानी में और भी चीज़े घुल सकती है चलो करके देखती हूँ आवड़ोिये, चलो करके दो वाँ gwाँ़। करके पानी में भाँ вже तो काची हो बहाँ बहाँ़ में? जबलापाँ करके जिसमें कि आपेता plutôt slope झाप़ाँ में पानी पानी में पानी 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 में बाबाँ अवच्जों अपीजारे रचेड़ेगे लाओेगेगे लाओेगे पुम आपेंगे लाओे लाओेगे कुछ चीज़े पाने में घुल जाती हैं, पर कुछ चीज़े पाने में नहीं घुलती, जैसे, जैसे कि ये बीज. जानते हैं आप, पानी में बहुत चारी चीज़े घुल सकती हैं, जैसे, नमक, चीनी, मिट्टी, और साबुन, और एक बात बताऊं, चाय भी तो एक घुल है, चीनी, दूद्ट, और चाय पती का, हाँ, एक बात है, हर चीज़ पानी में नहीं घुलती, जैसे, पानी में डाला गया, ये पत्थर, सोचो, सोचो, और भी बहुत चारी चीज़े हैं, तब तक, मैं जूमी के साथ, अपने बारे में कुछ और जान अरे हाँ, जैसे, शीशे के बरतन के आरपार देखा जा सकता है, वैसे ही, पानी के भी आरपार देखा जा सकता है क्या आपको पता है, पानी तो पारदर्शी है, इसलिए तो हमें इसमें इतने सुन्दर सुन्दर नजारे देखने को मिलते हैं हाँ, लेकिन यदि पानी को हिला दें या फिर उसमें कुछ खोल दें तो पानी या तो रंगीन हो जाता है या अपना पारदर्शी गुण खो बैठता है एक मज़ेदार बात और बताओं, जैसा कि जूमी ने कहा पानी एक तरह से सीशे जैसा ही है तुमने तो देखाई होगा, बड़े बड़े शीशे आएने की तरह रोश्नी को वापस ठेकते हैं वैसे ही पानी भी आएने जैसा ही काम करता है अरे, प्लीट में से पानी खाँ गया, कई हवा तो ने उड़ा के ले गई, पता लगाना पड़ेगा पानी भाब बनकर हवा में मिल जाता है पानी चाहे तालाब से हो, गीले कपड़ों से, सडकों से, उबलते पानी से, या फिर पेड़ पॉझों से और हमारे शरी से भी तो पानी पसीनी के रूप में निकल जाता है इसी लिए तो हमें प्यास लगती है अरे, जूमी ने तो एक बड़ा ठेड़ा सवाल पूछ लिया क्या भाब से ही बादल बनते हैं, पता लगाना होगा डॉक्टर चाचा, डॉक्टर चाचा हाँ बेटे मैं एक बात सूच रही थी क्या बादल भाब से बनते हैं पेटे, बहुत ही मज़ेदार सवाल है तुम्हें काम करो इसमें बरफ ले आओ ठीक है, मैं लाती हूँ ये लीजे, डॉक्टर चाचा मैं ले आई हूँ अच्छा पेटे, एक बात बताओ तुम्हें मालूम है बरफ क्या होती है और ये कैसे बनती है थोड़ा बहुत मालूम है लेकिन मैंने देखा है आपको आप ट्रे में पानी भरका फ्रेज में रख देते हैं और कुछी देर बाद वो बरफ बन जाती है बरफ तो पानी की ही बने वी है ना शाबाज, बेटे तुम्हें तो बहुत मालूम है उसे भान निकाल के रख दें तो वो पिगल के फिर से पानी बन जाती है अच्छा एक बात बताओ ये बाला पानी कहां से आया ये बाला पानी कहां से आया ये ग्लास के अंदर का पानी तो नहीं है शायद हवा से आया हो हो सकता है अच्छा ऐसे होता है जो पानी भाप बनकर हवा में मिल जाता है वही अब फिर से पानी बन गया समझ में आ गया बरफ, पानी और भाप पानी के अलग-अलग रूप होते हैं पानी को ठंडा कर दो तो बरफ जम जाती है और गरम कर दो तो भाप बरफ को गरम कर दो तो पानी बन जाता है और भाफ को ठंडा कर दो तो वो भी पानी बन जाता है अब आई बात समझ में पानी को ठंडा कर दें तो वो बर्व बन जाती है और पानी को गरम कर दें तो भाप बर्व को गरम कर दें तो वो पानी में बदलता है और भाप को ठंडा कर दें तो भी पानी और यही भाप ठंडी होकर दिखने लगी बर्ग के गिलास के बाहर और उसके रूप में, कोहरे के रूप में, या फिर धुन्द बनकर भाप हवा में उड़कर बादल बन जाते हैं और बादिश के रूप में बरसते हैं और अगर पानी को बहुत ठंडा करतो, तो वो जाम जाता है और ऐसी जगा पे तो बहुत ठंडा लगेगी क्यों, कैसी रही गलम मोलो की कहानी? भाई, मुझे तो बहुत मज़ा आया खोज में, क्या आपको आया? खोज करने में तो बहुत मज़ाता है, और इतना सब कुछ पता लगता है, है ना? आप लोग एक बार जूमी के किताब देख लिजे, तब तक मैं और जूमी कुछ और खोज करके आते हैं आपको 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 आते हैं आपको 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 आते हैं आपको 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 आते हैं